पांच बार सांसद रहे बिहार के दिग्गज नेता राजेश रंजन उर्फ pappu yadav ने अपनी Jan Adhikar party का कांग्रेस में विलय को मंजूर कर लिया है। मंगलवार रात pappu yadav ने Loksabha चुनाव 2024 को लेकर rashtriya janta dal के राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव और बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री tejashwi yadav से मुलाकात की थी। सुबह पटना एयरपोर्ट पर उन्होंने विलय के सवाल को टाल दिया था, लेकिन यह जरूर कहा था कि वह कांग्रेस की विचारधारा पर ही लंबे समय से चलते आ रहे हैं। उनकी पत्नी राज्यसभा सांसद हैं। शाम चार बजे JAP का आधिकारिक तौर पर अस्तित्व समाप्त हो जाएगा और पत्नी ranjeet ranjan की तरह pappu yadav भी कांग्रेसी हो जाएंगे। pappu yadav ने लालू परिवार से मुलाकात के बाद मीडिया से बातचीत।
हम जब भी 5 बार सांसद रहे, एक बार एमएलए रहे, हमारी पूरी विचारधारा कांग्रेस की आइडियोलॉजी के साथ और ख़ास तौर पे कांग्रेस परिवार, कांग्रेस की विचारधारा हमें हमेशा एक मजबूत ऊर्जा देती रही है। हमारी राजनीति की नींव कंप्लीट रूप से सेकुलर, किसी भी धर्म, कौम और जाति की आइडेंटिटी पर कोई हमला नहीं, उसकी आइडियोलॉजी की सुरक्षा, हर परिस्थिति में दूसरों के विचारों का सम्मान, ये रहा है मेरा लगातार इतिहास। हम पूरी पार्टी अपने प्रभारी mohan prakash जी को पूरी लिस्ट, पूरी नेतृत्व, चूंकि हमारा उस दो व्यक्ति के प्रति और एक ऐसे व्यक्ति जो हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, आदरणीय, इस उम्र में भी सबसे ज्यादा संघर्षशील और एक तानाशाह के खिलाफ सशक्त आवाज खड़गे साहब, वो आवाज इस उम्र में मैंने नहीं सुना। वो बाबू वीर कुंवर सिंह और खड़गे साहब के जब मैं देखता हूं तो मुझे वीर कुंवर सिंह जी याद आते, शेरशाह सूरी याद आते। उनसे भी मैं मुलाकात की थी। लगातार हम अपने आदरणीय नेता जो बचपन से जिनको मैं संघर्ष करते देखा, mohan prakash जी, समाजवादी से लेके पुराना जनता दल, जिनका लंबा सानिध्य मुझे प्राप्त रहा है, एक मजबूत आवाज हुआ करते थे और आज एक मजबूत विचारधारा है मेरे लिए। मैं लगातार हमारा आग्रह था और हम वैसे congress आइडियोलॉजी के साथ और हमारी आधी पूरी परिवार congress विचारधारा के साथ रही। आज हम, हमारे बेटे, हमारे जनरल सेक्रेटरी कुछ लोग आए हैं, कुछ छात्र, कई MLA, ex MLA, ex minister Akhlaq ji, Ramchandra ji, अन्य लोग नहीं आ पाए, चूंकि निर्णय खैरा साहब का फोन गया और जो ट्रस्ट हमें प्राप्त हुआ इस दुनिया के सबसे संघर्षशील व्यक्ति, मैं समझता हूं कि वर्ल्ड के हिस्ट्री में चार हजार सवा चार हजार किलोमीटर पैदल, छह हजार किलोमीटर बाय रोड, आज तक के हिस्ट्री में जब आदमी ट्वीट पर सबको सब कुछ बता देता हो, एक रूम से दूसरे रूम, वहां एक हाफ गंजी में माइनस में चलने की हिम्मत और एक दुनिया के सबसे बड़े तानाशाह के खिलाफ आवाज और लड़ने की हिम्मत जो जिस व्यक्ति में वो आदरणीय rahul gandhi जी, उनका ट्रस्ट और एक हमारी जो सबसे ज्यादा जिसको मैं लाइक करता हूं आदरणीय प्रियंका जी, जो उसकी डायनामिक और डैशिंग आवाज है, सोच है और एक लक्ष्य है, उनका ग्रेसिंग, उनका ब्लेसिंग और उनका ट्रस्ट मेरे लिए congress में काफी है। बस मैं इससे ज्यादा मुझे कुछ नहीं कहना है। इस पूरी congress परिवार ने जो सम्मान दिया और उस दो व्यक्ति के विश्वास ने जिस तरीके से हमें हिम्मत दी, अब उस बहन प्रियंका जी और वो संघर्ष के प्रतीक rahul gandhi जी, भले ही ईवीएम, पूंजीपति, मीडिया और सीबीआई ईडी के द्वारा कोई पीएम 400 पार कर ले, इस हिंदुस्तान के 130 करोड़ का किसी ने दिल जीता है तो वो rahul gandhi है। किसी ने उम्मीद जगाया है तो rahul gandhi जी हैं। और उसके बाद जो उनकी लड़ाई ओबीसी को लेकर के है, दलितों को लेकर के है, जो कमिटमेंट सामाजिक न्याय को लेकर है, पूरी हिंदी पट्टी, बिहार, यूपी, बंगाल, झारखंड, मैं एक बहुत साधारण गिलहरी की तरह एक उस लड़ाई का भागीदार बनना चाहता था। हमेशा हमें लगता था कि इस देश को सेव करने के लिए, इस डेमोक्रेसी को, लोकतंत्र को और संविधान की रक्षा के लिए साथ साथ 130 करोड़, जहां किसान, व्यापारी, युवा और महिलाएं सब परेशान हैं, rahul gandhi जी के नेतृत्व के अलावे दूसरा रास्ता नहीं था। इसीलिए आज Jan Adhikar Party, जो एक मजबूत पार्टी बिहार में कही जाती रही है, संघर्ष में सबसे ऊपर, सेवा में सबसे ऊपर, भले ही मेरी सत्ता में भागीदारी नहीं थी, लेकिन मेरी उपस्थिति देश में मजबूती के साथ थी। हम पूरी पार्टी के साथ, हम अपने खुद बेटा जो मेरा रणजी खेलता है और लगातार हमारे बेटे जो ड्यू से क्रॉस किया, sarthak ranjan,
पत्नी का भी तो नाम लीजिए।
अब वो congress के लीडर है, उनका नाम मेरी हिम्मत नहीं है। अब congress में कुछ मर्यादाएं होती है जिसको मुझे पालन करना ही पड़ेगा और उसका उल्लंघन करना बड़ा दिक्कत है। और हाँ, इसके लिए congress की मर्यादाओं को समझ लेना, ये मैं बचपन में सीखा था। और congress आज भी कहावत है, ऊंट बैठ भी है तो नाम क्या बोलूं, वो गधा से ऊंचा होता है। तो वो शब्द congress बैठ भी जाए ना तो इस ताकतवर लोगों से सर्वश्रेष्ठ है, सर्वोत्तम है। और इनको 200 कितना पार करेंगे तो, तो समय बताएगा। हम और लालू यादव जी दोनों मिलकर, लालू यादव जी का पूरा ग्रेस मेरे प्रति बेटे की तरह रहा है, ना हम उनके दिल से निकले ना उन्होंने कभी दिल से निकाला। हम कल भी मिले लालू जी से और तेजस्वी जी से। तेजस्वी जी जिसने 17 महीने में एक विश्वास पैदा किया है, हम लोग मिलकर 24 भी जीतेंगे और 25 तो जीतेंगे ही जीतेंगे। इसी उम्मीद के साथ आज हम congress नेतृत्व को खास तौर पे अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष, अपने बहन प्रियंका जी, जिन्होंने बहुत मजबूती के साथ हमें हिम्मत दी और उन्होंने कहा कि जस्ट you join, ये मेरे लिए इससे बड़ी बात कुछ नहीं हो सकती थी। इसके बाद इनफ था और इतना ही काफी था। मैं congress के लिए बिहार में सशक्त मजबूती के साथ संघर्ष भी करूंगा और मजबूत पार्टी बनाने में हमेशा पूरी तन्मयता के साथ congress के लिए काम करूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद। आपका स्वागत पुनः सब लोगों का। ये लिस्ट मैं अपने खास तौर पर विशेष रूप से जिन्होंने हमको फोन किया है, pawan khera साहब, जिनकी भाषा ही, जिनकी त्वरित जवाब ही काफी है, इनके सम्मान के साथ अपने बिहार प्रदेश के सीएलपी लीडर का सम्मान करते हुए, mohan prakash जी का और अपने अध्यक्ष का, सबका सम्मान करते हुए मैं अपनी पार्टी को आज पूरी तरीके से लिस्ट के साथ मर्जर करता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद।
हमारे और लालू जी के बीच पूर्ण तौर पर पारिवारिक रूप से रिश्ता रहा है। हम दोनों एक दूसरे से कभी अलग नहीं हुए। कोसी, सीमांचल और मिथिलांचल में हम लोग भाजपा को रायकेंगे। जिस तरह सत्रह महीना tejashwi yadav ने काम किया, उससे जनता में एक विश्वास पैदा हुआ। rahul gandhi ने जिस तरह दिल भी जीता और सपने दिखाए लोगों, उससे एक उम्मीद जगी है।
अभी पांच मिनट का ब्रेक है, एक और राज्य से आपको एक ब्रेकिंग न्यूज दे रहे हैं।
हम लोग मिलकर 2024 ही नहीं 2025 का चुनाव भी जीतेंगे। congress के नेतृत्व में हम लोग मिलकर लड़ेंगे।
ठीक है, हाँ, हाँ, कैसे हो?
Purnea मेरी लाइफ लाइन है। वहां न कोई जात है न कोई धर्म है। मैं हर एक व्यक्ति के दिल में हूं। मेरी लड़ाई बिल्कुल साफ है। मैं पूर्ण रूप से इंडी गठबंधन के साथ हूं। राजद से मेरा पारिवारिक रिश्ता था, है और हमेशा रहेगा। tejashwi yadav के साथ खड़ा रहना मेरा दायित्व है। मैं चाहता हूं कि tejashwi yadav 2025 में मजबूती के साथ सरकार बनाएं। pappu yadav का जन्म मधेपुरा जिले में 1967 में हुआ था। इसके बाद Purnea पर पढ़ाई करने के लिए आ गए। 1990 में निर्दलीय विधायक चुनकर आए pappu yadav ने 1991, 1996, 1999, 2004 और 2014 में Loksabha चुनाव जीता था।
स्वागत की परंपरा के पश्चात मैं pappu yadav जी से आग्रह करूंगा कि वो अपने विचार, अपने कारण आपके साथ संक्षिप्त में आपके सामने रखें।
pappu yadav ने congress के साथ दिल्ली में प्रेस कॉन्फ्रेंस की। pawan khera ने pappu yadav को congress में शामिल कराया। बता दें कि pappu yadav Purnea सीट से Loksabha चुनाव लड़ने का ऐलान कर चुके हैं।